नमस्कार दोस्तों, एक्टर सुशांत सिंह राजपूत के निधन के बाद से बॉलीवुड में नशे को लेकर लंबी बहस जारी है। एक्टर की मौत की जांच के दौरान नशे का कनेक्शन सामने आया था और उसके बाद से दीपिका पादुकोण, सारा अली खान और श्रद्धा कपूर जैसी हस्तियों के नाम सामने आए थे। इसी दौरान बॉलीवुड सेलिब्रिटी सोशल मीडिया पर अपना अपना पक्ष रख रहे हैं, जिसमें अब अक्षय कुमार का नाम भी शामिल हो गया है। सुशांत सिंह की मौत पर और बॉलीवुड में फैले नशे के मामले में इतने समय तक एक शब्द नहीं बोलने वाले अक्षय कुमार का अब जब उनकी Laxmmi bomb, BellBottom और सूर्यवंशी जैसी फिल्में आने वाली हैं, तब बोलना आम लोगों को रास नहीं आ रहा है और वो अक्षय कुमार के वीडियो का और उनकी आने वाली फिल्मों का जमकर विरोध कर रहे हैं। आखिर अक्षय कुमार को अपने मन और दिल की बात क्यों करनी पड़ी, क्यों वीडियो जारी करना पड़ा? दरअसल सुशांत सिंह की मौत के बाद से देश भर में लोगों के अंदर काफी गुस्सा भरा हुआ है। लोगों का गुस्सा शांत होने का नाम नहीं ले रहा है। लोगों का गुस्सा इनकी फिल्मों के ट्रेलर पर भी निकल रहा है। सड़क टू के हश्र से बॉलीवुड सहम गया है। उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि लोगों के गुस्से को कैसे शांत किया जाए। अभी हाल ही में जया बच्चन ने राज्यसभा में थाली में छेद का जिक्र करके नशे के समर्थन में उतरने से लोगों के गुस्से में आग में घी का काम किया था। अक्षय कुमार और लक्ष्मी फिल्म के निर्माताओं को डर सता रहा है कि उनकी फिल्म लोगों के गुस्से की भेंट न चढ़ जाए। पिछले दिनों खाली पीली के निर्माताओं को गीत के बोल बदलने पड़े थे, क्योंकि सोशल मीडिया को उनका गीत भावनाओं को भड़काने वाला लगा था। लोगों ने ट्विटर पर एक मुहिम भी चलाई है, जिसमें अक्षय कुमार की आने वाली फिल्म laxmmi bomb और सूर्यवंशी को बैन करने की मांग कर रहे हैं और इसके लिए laxmmi bomb को बैन करने के लिए हैशटैग Ban laxmmi bomb के साथ ट्वीट किए जा रहे हैं और अब यह टॉप ट्रेंडिंग हैशटैग में शामिल हो गया है। हजारों लोग इस पर ट्वीट कर रहे हैं। अक्षय कुमार का मगरमच्छ के आंसू वाला वीडियो देखा, उस दयनीय और मासूम बनने की कला पे मन किया कि हम भी मगरमच्छ वाले आंसू बहा लें, लेकिन फिर याद आया कि कलाकार तो ये लोग हैं, हम तो आम लोग हैं जो अपनी मेहनत का पैसा लगा के अपने मनोरंजन के लिए इनकी फिल्में या शो देखने जाते हैं। ये लोग स्टार हैं और हम लोग इन्हें सिर पे बिठा के रखते हैं, लेकिन इनकी तरह हम कभी आंसू नहीं बहा पाएंगे। अक्षय कुमार बड़ी देशभक्ति वाली फिल्में बनाते हैं। कई फिल्में हम टिकट लेकर देखने गए हैं और न जाने कितने पैसे हम लोगों ने इनकी फिल्मों को देखने में खर्च किए हैं और इनके काम को सराहा है। इनकी वाइफ टुकड़े टुकड़े गैंग को सपोर्ट करती है, फिर भी इनकी वाइफ को इग्नोर करके इनके काम को सराहते रहे। सुशांत सिंह राजपूत की हत्या पर इनके मुंह से एक शब्द न निकला। इनकी पत्नी सुशांत की हत्या के जिम्मेदार लोगों के लिए जस्टिस का कैंपेन चलाती हैं। ये भारत के दुश्मन पाकिस्तान की आईएसआई के प्यादे अनिल मुसरत के साथ पार्टी करते हैं। कुल मिलाकर लिए और इनके जैसे खान गैंग, जौहर, अख्तर, कपूर भारत की जनता को बेवकूफ समझते हैं।
ये लोग मिलकर बाहर से और छोटे जगहों से आए सुशांत जैसे लोगों के बारे में फेक न्यूज़ फैलाकर उनको मेंटली टॉर्चर करते हैं, अनेक होनहारों का जीवन बर्बाद करते हैं, वेब सीरीज के नाम पर अश्लीलता परोसते हैं, भारतीय आर्मी का अपमान करते हैं, पीके जैसी फिल्में बनाकर हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंचाते हैं। बॉलीवुड ने हर वो कंटेंट परोसा जिससे लोगों की भावनाएं आहत हुई। अब इसलिए इन लोगों की फिल्मों के BOYCOTT के साथ ही साथ क्षेत्रीय सिनेमा को नए विकल्प के तौर पर आगे लाना चाहिए, जिसमें भारत और उसकी संस्कृति की बात हो। बॉलीवुड ने लोगों के डिसलाइक्स, BOYCOTT और बैन वाले ट्वीट्स और हैशटैग देखकर इन्होंने सारी बड़ी-बड़ी फिल्मों की रिलीज अगले साल तक के लिए टाल दी है और अब इनकी रिलीज के लिए पॉजिटिव माहौल बनाने में जुटे हैं ताकि लोगों के गुस्से को कम किया जा सके, फिल्मों की रिलीज का रास्ता साफ हो सके। लेकिन अब इन लोगों की सच्चाई सबके सामने आ चुकी है, इन लोगों का नाटक खत्म हो चुका है, इन लोगों का दोहरा चरित्र सबके सामने आ चुका है, इन लोगों का नकली मुखौटा उतर चुका है। अब कोई नाटक काम नहीं आएगा, इन लोगों का टाइम पूरा हो चुका है। इन लोगों पे अपनी मेहनत की कमाई खर्च करने वाली आम जनता अब जाग गई है और अब ऐसे लोगों से बॉलीवुड की सफाई करके ही मानेगी। Thank you very much. जय हिंद।